Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Gyan Ki Roshni में। दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं जनरल नॉलेज के महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो बार बार पूछे जाते हैं। आपका पहला सवाल है, कौन सा जानवर है जो पानी पीते ही मर जाता है? आपका ऑप्शन है ए दरियाई घोड़ा, बी बाइसन, सी गोरिल्ला और डी कंगारू रेट। और सही उत्तर है ऑप्शन डी कंगारू रेट। अगला सवाल, सवाल नंबर दो, सूरजमुखी किस देश का राष्ट्रीय फूल है? आपका ऑप्शन है ए नेपाल देश का, बी यूक्रेन देश का, सी रूस देश का और डी ऑस्ट्रेलिया देश का। और सही जवाब है ऑप्शन बी यूक्रेन देश का। आपका अगला सवाल, सवाल नंबर तीन, पुलिस को हिंदी में क्या कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए सिपाही, बी रक्षक, सी जनकवच और डी राजकीय जनरक्षक। और सही जवाब है ऑप्शन डी राजकीय जनरक्षक। आपका अगला सवाल, सवाल नंबर चार, किस देश के लोग सबसे ज्यादा पढ़ाई करते हैं? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी कनाडा में, सी चीन में और डी अमेरिका में। और सही जवाब है ऑप्शन बी कनाडा में। आपका अगला सवाल है, शेर की दहाड़ कितनी किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है? आपका ऑप्शन है ए दो किलोमीटर, बी चार किलोमीटर, सी आठ किलोमीटर और डी दस किलोमीटर। और सही उत्तर है ऑप्शन सी आठ किलोमीटर। अगला सवाल, सवाल नंबर छः, आकाश में दिखाई देने वाले तारों के कितने रंग होते हैं? आपका ऑप्शन है ए तीन रंग, बी दो रंग, सी पाँच रंग और डी सात रंग। और सही जवाब है ऑप्शन ए तीन रंग। आपका अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात, ताजमहल को बनाने में लगभग कितने मजदूरों ने काम किया था? आपका ऑप्शन है ए दस हजार, बी बीस हजार, सी बाईस हजार और डी पच्चीस हजार। और सही जवाब है ऑप्शन बी बीस हजार। आपका अगला सवाल है, कौन सा जानवर अपने आंसुओं के लिए प्रसिद्ध है? आपका ऑप्शन है ए हाथी, बी जिराफ, सी भालू और डी मगरमच्छ।
और सही जवाब है ऑप्शन डी मगरमच्छ। अगला सवाल, सवाल नंबर नौ, शाहजहां के पिता का नाम क्या था? आपका ऑप्शन है A Humayun, B Akbar, C Jahangir और डी औरंगजेब। और सही जवाब है ऑप्शन सी जहांगीर। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक और एक शेयर करना ना भूलें। हमारे इस मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है। आपका अगला सवाल, सवाल नंबर दस, एक स्वस्थ मनुष्य की आंखें कितनी दूर तक देख सकती है? आपका ऑप्शन है ए आठ किलोमीटर, बी दस किलोमीटर, सी पंद्रह किलोमीटर और डी बीस किलोमीटर। हेलो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल के आइकन को ऑल पे अवश्य दबा दीजिएगा। और सही जवाब है ऑप्शन डी 20 किलोमीटर। अगला सवाल, सवाल नंबर 11, मच्छर कितनी ऊंचाई तक उड़ सकता है? आपका ऑप्शन है ए 50 फीट, बी 100 फीट, सी 120 फीट और डी 150 फीट। और सही जवाब है ऑप्शन ए 50 फीट। आपका अगला सवाल है, बल्ब का आविष्कार किसने किया था? आपका ऑप्शन है A Graham Bell, B Michael Faraday, C James Watt और डी थॉमस एल्वा एडिसन। और सही जवाब है option D Thomas Alva Edison. अगला सवाल, सवाल नंबर तेरह, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? आपका ऑप्शन है ए पंद्रह दांत, बी बीस दांत, सी पच्चीस दांत और डी अट्ठाईस दांत। और सही जवाब है ऑप्शन बी बीस दांत। अगला सवाल, सवाल नंबर चौदह, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए 21 जून को, बी 25 जून को, सी 15 अप्रैल को और डी 17 जुलाई को। और सही जवाब है ऑप्शन ए 21 जून को। अगला सवाल, सवाल नंबर 15, ताजमहल को उस समय बनाने में कितने रुपए का खर्चा हुआ था? आपका ऑप्शन है ए 18 करोड़, बी 25 करोड़, सी 33 करोड़ और डी 50 करोड़। हेलो दोस्तों, चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल के आइकन को ऑल पे अवश्य दबा दीजिएगा।
और सही जवाब है ऑप्शन सी 33 करोड़। अगला सवाल, सवाल नंबर 16, विश्व में सबसे ज़्यादा मोटरसाइकिल किस देश में चलती है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी चीन में, सी अमेरिका में और डी जापान में। और सही जवाब है ऑप्शन ए भारत में। अगला सवाल, सवाल नंबर 17, वह कौन सा पुष्प है जो 12 वर्षों में एक बार खिलता है? आपका ऑप्शन है ए नीलकंठ, बी नीलकुरिंजी, सी नागपुष्प और डी सदाबहार। और हाँ दोस्तों, 20 सवाल में से आपने कितने सवालों का सही जवाब दिया कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और सही जवाब है ऑप्शन बी नीलकुरिंजी। आपका अगला सवाल है, पृथ्वी पर उगाए जाने वाली सबसे पहली सब्जी कौन सी सब्जी है? आपका ऑप्शन है ए बैंगन, बी टमाटर, सी शिमला मिर्च और डी आलू। और सही जवाब है ऑप्शन डी आलू। अगला सवाल, सवाल नंबर 19, सूर्य के प्रकाश को धरती तक आने में कितना समय लगता है? आपका ऑप्शन है ए 2 मिनट, बी 5 मिनट, सी 8 मिनट और डी 10 मिनट। और सही जवाब है ऑप्शन सी 8 मिनट। अगला सवाल, सवाल नंबर 20, किस देश में सूरज सबसे पहले डूबता है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी पाकिस्तान में, सी जापान में और डी न्यूजीलैंड में। हेलो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल के आइकन को ऑल पे अवश्य दबा दीजिएगा। और सही जवाब है ऑप्शन डी न्यूजीलैंड में। अगला सवाल आपके लिए है, चंद्रमा पर उगाया जाने वाला पहला पौधा कौन सा पौधा है? आपका ऑप्शन है ए आलू, बी गाजर, सी टमाटर और डी कपास। हेलो फ्रेंड्स, इस सवाल का जवाब आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।